Okay, here the postman done. Now up to down, हमें अब ऊपर से नीचे लिखना है। He makes our wooden furniture, तो वो हमारे लकड़ी के फर्नीचर बनाते हैं। वो कौन है हमारे? कारपेंटर। ओके, हम यहाँ पे नंबर फोर को ऐड करेंगे, C A R P E N T E R, carpenter means बढ़ई। Number five, he gives medicine to sick person and cures from them many disease. वो बीमार लोगों का इलाज करते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचाते हैं। तो वो कौन है हमारे? डॉक्टर। तो डॉक्टर हम लिखेंगे D O C T O R. Okay, this is doctor. And now number six, he gives us hair cut and shapes our beards. वो हमारे बाल काटते हैं और हमारी शेप्स को बनाते हैं, हमारी दाढ़ी को बनाते हैं। तो नंबर सिक्स होगा barber, B A R B E R. Okay, is barber. And number seven, he flies an aeroplane from one country to another, so he is pilot. वो पायलट होता है जो हमारे जहाज को एक देश से दूसरे देश में उड़ाता है। P I L O T, pilot. Okay, so this is done. Now we will work on our speaking skills. Here, here is a conversation between two students about good manners. Okay, practice these sentences in the class. यहाँ पे कुछ कन्वर्सेशन दिए हुए हैं दो बच्चों के बीच। दो बच्चों के कन्वर्सेशन आपको दिए गए हैं, उन्हें आप प्रैक्टिस करनी है और उसे लर्न करने की कोशिश करनी है और उसे अपने आप को फॉलो करने की कोशिश की है। ओके, करिएगा अपने क्लासरूम में, अपने घर में। ओके, सो पहला एक बच्चा है Pramod and second student is Jyotsna. Okay, first Pramod, how do you speak to your elders? तुम अपने बड़ों से कैसे बात करते हो? Jyotsna, I always speak politely and respectfully to my elders. मैं अपने बड़ों से पोलाइटली मतलब विनम्र और रेस्पेक्टफुली मतलब आदर से, मैं अपने बड़ों से विनम्रतापूर्वक और आदर से बात करती हूँ। Okay, so next now we will work from page number nine, that is here. या next Pramod, how do you show politeness towards elder? Politeness मतलब विनम्रता। Jyotsna, I show politeness towards my elder by saying sir और मैडम। मैं अपने बड़ों को विनम्रता उन्हें सर या मैडम कह के प्र-, प्रकट करती हूँ या उनकी तरफ उनको दिखाती हूँ। ओके, या उनसे सर या मैडम कह के बात करती हैं। Okay, Pramod, how do you show respect to your parents? तुम अपने माता पिता को सम्मान या आदर कैसे देते हो? ओके, जी फिर Jyotsna, I always obey my parents and never reply them back. मैं हमेशा अपने माता पिता की बात मानती हूँ और उन्हें जब रिप्लाई देम बैक मतलब जवाब देना। ओके, मैं उन्हें जवाब नहीं देती हूँ या फिर उनसे बहस ना करना, उनकी बातों को मानना। Okay, Pramod, how should you behave at school? हमें और तुम तुम्हें तुम स्कूल में कैसे बर्ताव करती हो? Jyotsna, we should respect our teachers and should not shout in class, we should speak politely. When Pramod ask how should you behave, हमें स्कूल में कैसे बर्ताव करना चाहिए, then Jyotsna reply that we should respect our teachers. हमें अपनी रिस्पेक्ट का मतलब सम्मान, हमें अपने टीचर्स का सम्मान करना चाहिए। And should not shout in class, और क्लासरूम में शोर नहीं मचाना चाहिए। बच्चों को क्लासरूम में बिल्कुल शोर नहीं मचाना चाहिए। वी शुड स्पीक पोलाइटली, और क्लासरूम में हमेशा विनम्र होकर बात करनी चाहिए। Okay, next Pramod, how do you show respect to your teachers? हम अपने टीचर्स को, टीचर्स का आदर, उनका सम्मान कैसे कर सकते हैं? Jyotsna, I bow my head and say good morning sir madam. मैं अपना सर झुकाती हूँ एंड से और कहती हूँ good morning sir and madam, और उन्हें गुड मॉर्निंग विश करती हूँ सर या madam. Okay, Pramod, what do you do when the teachers enter in room? जब टीचर्स क्लासरूम में आते हैं तो क्या तुम क्या करती हो? Jyotsna, I stand up from my seat and wish him और हर। जब वो क्लास में आते हैं मैं अपनी सीट पर खड़ी हो जाती हूँ और उन्हें विश करती हूँ। Okay, how do you talk when gets guest come to your house? तुम कैसे बात करती हो जब तुम्हारे घर मेहमान आते हैं? Jyotsna, I talk them politely when necessary. मैं उनसे जब ज़रूरत होती है तो विनम्रतापूर्वक बात करती हूँ। Okay, Pramod, how do you speak to your younger, younger brother and sister? तुम अपने छोटे भाई बहन से कैसे बात करती हो? I Jyotsna, I speak gently to them. Gently मतलब सज्जनतापूर्वक या विनम्रतापूर्वक या प्यार से। आई स्पीक, मैं उनसे प्यार से बात करती हूँ। Okay, so that's it for today. As we have done now complete, as we have done the chapter 1, so the question answers and word meaning, the difficult words also I taught you, you will learn as an homework. Okay, so next classes we will start the chapter 2. Okay, so keep learning, stay safe. Thank you.